हेलो दोस्तों, I hope सब ठीक होंगे। आप देख रहे हैं medicineinfomer चैनल। आज हम लेके आए आपके लिए कुछ नई जानकारी। आज हम बात करें ketoconazole tablet के बारे में। ये एक antifungal medicine है जो कि दाद, खाज, खुजली में यूज होती है। आज हम जानेंगे इसकी पूरी जानकारी, इसके uses, इसके ब्रांड, इसकी strength तथा इसके sideeffects के बारे में hindi में। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। ये ketoconazole एक azole group की broad spectrum antifungal medicine है जो कि फंगस infection को ठीक करने में प्रयोग में लाई जाती है। ये ketoconazole फंगस में इर्गोस्टेरॉल के प्रोडक्शन को रोकती है जो कि फंगस के सेल मेम्ब्रेन की ग्रोथ के लिए जिम्मेदार रहता है। जब ये इर्गोस्टेरॉल की प्रोडक्शन रुक जाती है तब फंगस अपने आप ठीक होने लग जाती है। ऐसे ये ketoconazole tablet अपना काम करती है। अब हम बात करते हैं ketoconazole tablet की strength के बारे में। ये ketoconazole आपको 100 मिलीग्राम तथा ketoconazole 200 मिलीग्राम टैबलेट में आपको मार्केट में मिल जाती है। ये ketoconazole आपको अपने जेनरिक नाम ketoconazole से तो मिल जाएगी। इसके अलावा इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड हैं जो कि आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे, जैसे कि Fungicide tablet Torrent company की, Ketocip tablet Cipla company की तथा Phytoral tablet माइक्रो कंपनी की। ये कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो कि आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएंगे। अब हम जानते हैं इसके uses के बारे में। ये एक antifungal medicine है जो कि फंगस के द्वारा होने वाले infection को ठीक करने में प्रयोग में आती है, जैसे कि रिंगवॉर्म। ये एक दाद है जो कि गोल चक्कर जैसा दाद हो जाता है जिसके ऊपर रेडनेस, सूजन तथा आपको जलन होती है। उसमें भी ये ketoconazole डॉक्टर द्वारा दी जाती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा टेनिया वर्सिकुलर, इसमें आपके बॉडी में वाइट कलर के पिंचेस हो जाते हैं जिसमें आपको जलन होती है। ये आपके चेस्ट पे तथा आपके बैक पे भी हो सकते हैं। उसके ट्रीटमेंट में भी डॉक्टर द्वारा ये ketoconazole tablet दी जाती है। इसके अलावा डैंड्रफ में, डैंड्रफ भी एक fungal infection है, उसके uses में भी ये ketoconazole डॉक्टर द्वारा यूज़ की जाती है। इसके अलावा सेबोरिक डर्मेटाइटिस, ये भी एक डैंड्रफ से मिलती जुलती डिजीज़ है जिसमें आपके सिर पे सफ़ेद पपड़ी जम जाती है। इसके साथ आपकी मूछों में, आपकी दाढ़ी पे तथा आपकी आईब्रो के ऊपर भी सफ़ेद पपड़ी जम जाती है। उसमें भी ये ketoconazole डॉक्टर द्वारा दी जाती है और अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा कैंडिडाइटिस, ये भी एक fungal infection है। ये कैंडिडाइटिस दो प्रकार की होती है। एक तो ओरल होती है जो आपके मुंह में होती है, इसमें आपके जीभ पर सफ़ेद रंग की परत जम जाती है। इसके अलावा जो दूसरी कैंडिडाइटिस है वो आपके जननांगों में होती है। इसके ट्रीटमेंट में भी डॉक्टर द्वारा ये ketoconazole tablet use की जाती है। इसके अलावा एथलीट फुट नाम की बीमारी है। ये बीमारी ज़्यादातर जो लोग रेत में काम करते हैं उनको होती है, या फिर आप ज़्यादातर शूज़ पहन के रखते हैं उसमें आपके पैर नम हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपके पैरों में आपको खुजली होती है तथा आपके पैरों में आपको जलन दर्द तथा रेडनेस आपके पैर हो जाते हैं। उसके ट्रीटमेंट पे भी डॉक्टर द्वारा ये टैबलेट दी जाती है। ये कोई यूजेस थे ketoconazole tablet के बारे में। इसके अलावा ketoconazole tablet का एक और यूज देखा गया है, वो है एक्सेसिव हेयर ग्रोथ। अगर आपने कोई स्टीरॉइड ज़्यादा ले लिया है, स्टीरॉइड की ओवरडोज ले लिया है, जिसके साइड इफेक्ट में आपको फेस पे हेयर ग्रोथ होने लग जाती है, जैसे कि फीमेल में ज़्यादातर देखा गया है, ये स्टीरॉइड की ओवरडोज लेने के कारण होता है। जैसे कि फीमेल बेटनोवेट एन फेस पे यूज़ करते हैं, उसके साइड इफेक्ट में ये हो सकता है। उसके ट्रीटमेंट में भी ये सपोर्टिव मेडिसिन के रूप में ये ketoconazole tablet दी जाती है और बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये कुछ यूजेस थे ketoconazole tablet के बारे में। इसके अलावा डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसे कुछ और बीमारियों में भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम जानते हैं ketoconazole tablet के साइड इफेक्ट के बारे में। अगर किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो उसे नोजिया, वॉमिटिंग हो सकता है, दस्त लग सकते हैं, उसके मुंह में उसे सूखापन हो सकता है, पेट में गैस बन सकती है तथा उसकी हार्ट बीट में चेंजिंग आ सकती है। इसके अलावा पुरुषों में इसका ज़्यादा यूज़ करने पे साइड इफेक्ट है गाइनेकोमेस्टिया नाम की एक बीमारी हो जाती है, जिसमें पुरुषों की चेस्ट महिलाओं की तरह होने लग जाती है। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट दिखे या इसके अलावा कोई और साइड इफेक्ट दिखे तो आप ये टैबलेट लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से जाकर मिलें। अब हम बात करते हैं ketoconazole tablet की डोज के बारे में। इसकी डोज जो अडल्ट में दी जाती है वो 200 मिलीग्राम रहती है ओडी, दिन में एक बार खाना खाने के बाद। इसके अलावा अगर किसी को कुछ ज़्यादा परेशानी हो तो उस वक्त डॉक्टर द्वारा ये 200 मिलीग्राम वाली डोज बीडी दिन में दो बार सुबह और शाम दी जा सकती है। इसके ड्यूरेशन टाइम की बात करें तो उसका ड्यूरेशन टाइम पाँच दिन से लेकर छः महीने तक का हो सकता है, वो आपकी डिजीज़ पे डिपेंड करता है। ये ketoconazole tablet प्रेगनेंसी में नहीं दी जा सकती। अगर कोई बच्चा 12 साल का है तो उसे भी ये टैबलेट नहीं दी जा सकती। अगर कोई बच्चा 12 साल का है या 12 साल से बड़ा है तो उस वक्त ये टैबलेट 100 मिलीग्राम की उसे दिन में एक बार ओडी दी जा सकती है। ये थी पूरी जानकारी ketoconazole tablet के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like share करना मत भूलें और हमारे चैनल को subscribe करें। अगली बार फिर मिलेंगे कुछ नई जानकारी लेके। Thanks for watching.